स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे कमला भसीन की लिखी हुई कविता malu bhalu. भालू आप लोग देखे हैं ना, कितना बढ़िया लगता है भालू। उसी में से एक भालू का नाम है मालू। तो आइए पोयम पढ़ते हैं, malu bhalu. High up in the in an icy lair lived a little polar bear. Snow white, snow bright was her mane, Malu Bhalu was her name. तो high up in the icy layer, कैसे स्थान पे रह रहा है? बहुत हाई वाले पे आइसी लेयर है। लेयर यानी इसका घर, इसका घर बर्फ का है। जो पोलर बियर होता है वो बर्फीले स्थान पे रहता है। पोलर बियर सफेद रंग का, उसका घर बिल्कुल आइसी है और उसका कलर स्नो वाइट है, बिल्कुल बर्फ की तरह सफेद, स्नो ब्राइट बर्फ की तरह चमकीला। और उसका क्या नाम है? उस भालू का नाम है malu bhalu. Very soon our Malu Bhalu learned the things her parents knew. Fish to catch, big and small, Malu was a clever girl. तो malu bhalu एक लड़की है और malu bhalu जल्दी ही सीख जाती है जो उसके पेरेंट्स जानते हैं। क्या क्या जानते हैं? कैसे फिश को कैच करना है, बड़ी मछलियों को, छोटी मछलियों को कैसे पकड़ना है, malu bhalu सब सीख रही है। Malu said to her mother one day, Ma, I am going far out to play. I want to see the things that lie. Malu एक दिन मम्मी से कहती है, मम्मी मैं बाहर जाऊंगी खेलने, जो जो बाहर है मैं उसको देखना चाहती हूं। There beyond the big blue sky a little patience child said, Mum, in the summer when next it comes. Summer, patience, what a test. Malu simply could not rest. तो मालू कहती है कि वहां पे बिग और ब्लू स्काई है। मम्मी कहती हैं, बेटी थोड़ा सब्र करो, पैसेंस रखो, जब गर्मियां आएंगी तो हम तुमको ले चलेंगे। तो मालू कहती है, समर, गर्मियां, पैसेंस, धैर्य, ये कैसा टेस्ट है मम्मी? क्योंकि मालू रेस्ट करना नहीं चाहती। First things first, Malu's mum clasped Malu tight without her arms. Then she said, her voice was firm, Now my dear, you will have to swim.
पहले चीज करनी है, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, जो काम पहले करनी है उसे करनी है। Malu's mum clasped Malu tight within her arms. Malu अपने मम्मी को खूब तेज पकड़ लेती है। इसके बाद कहती है, और मालू की जो वॉइस है बिल्कुल दृढ़ प्रतिज्ञ है, फर्म है। Now my dear you will have to swim. Mummy कहती हैं, मालू अब तुम्हें तैरना है। But Ma, said Malu, what do I know? How will I have never swum before? Don't worry dear, said Malu's mother, do as I do, that's all, she advised her. लेकिन मम्मी मैं कैसे तौर तैरूंगी, स्विम कैसे करूंगी, मुझे तो आता ही नहीं है, मैंने तो कभी स्विम, स्विमिंग किया ही नहीं है। तो मम्मी कहती हैं, चिंता मत करो डियर, जैसे मैं करते जाती हूं वैसे तुम भी करो, मेरी बात मानो। She had no choice, no other way. Malu had to swim that day. Tight she gripped her mother's hand into the water, splash to land. तो मालू के पास कोई चॉइस भी नहीं थी, क्योंकि मालू तो खुद तैरना चाहती थी। तो मालू ने वही किया जो उसकी मम्मी ने किया। मालू ने अपनी मम्मी का बांह खूब तेजी से पकड़ लिया, लैंड से पानी में कूदी, स्प्लैश स्प्लैश, छपक छपक। Brave mother's brave young daughter, doubt and fear she left behind her. Malu swam with all her might, it didn't matter wrong or right. तो बहादुर बेटी, बहादुर माँ, कोई डर नहीं, डर को पीछे छोड़ दिया मालू ने। मालू जो है पूरी जितनी उसकी शक्ति थी, शक्ति थी उस हिसाब से तैर रही थी। ये कोई मैटर नहीं करता कि मालू गलत तैर रही थी कि सही तैर रही थी, मालू तैर रही थी। But swimming came no naturally, but swimming came so naturally, her mother knew this and all could see. Fearless was Malu, this she knew, not just brave but special too. तो बच्चों इसमें भालुओं के बारे में लिखा है कि जो पोलर बियर होते हैं उनको स्विमिंग बिल्कुल गॉड गिफ्टेड होता है। वो पानी में जो जाते हैं तैरना सीख जाते हैं पोलर बियर। तो मालू तो वैसे भी फियरलेस है, बिल्कुल उसके अंदर फियर है ही नहीं है, डर है ही नहीं है। उसकी मम्मी इस बात को जानती हैं कि मालू सिर्फ ब्रेव ही नहीं है बल्कि स्पेशल भी है। तो malu bhalu, आपने इस पोयम को पढ़ा, बहुत अच्छी पोयम है। एक बार आप इसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत आनंद आएगा, आप इसे याद कर लेंगे और क्वेश्चन आंसर्स अटेम्प्ट कर लेंगे।